और श्रीनगर से ही मेरी सहयोगी मौसमी सिंह इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गई हैं। मौसमी, क्या मौसम को देखते हुए कार्यक्रम में कोई तब्दीली करी गई है या फिर कार्यक्रम जस का तस बना हुआ है?
बिल्कुल नेहा, सुप्रभात। आज का मौसम बहुत सर्द है और बहुत बेदर्द है। हम लोग श्रीनगर में हैं और जो सवाल आपने किया, शायद congress लोगों वालों के जहन में भी ये सवाल होगा। तमाम नेता ऐसे थे जो सुबह की फ्लाइट में आने वाले थे, लेकिन आप देख रही हैं इस वक्त हम लोग अब्दुल्ला फ्लाईओवर पर खड़े हैं और चारों तरफ नासिर आपको दिखाएंगे किस तरह बर्फ की चादर है। हमारी जो गाड़ी है उसमें देखिए किस कदर बर्फ उसकी छत पर पड़ी हुई है, एक मोटी परत। और ये सड़क को क्लियर किया गया है। जो येलो वार्निंग दी गई थी श्रीनगर और साउथ Kashmir और किश्तवाड़ के तमाम इलाकों में कि मंडे को बहुत बारिश भी होगी और बर्फबारी भी होगी, उसके मद्देनजर आप देखिए कि पूरा श्रीनगर सफेद चादर में ढका हुआ है। और यहीं पे शेरे Kashmir स्टेडियम में ओपन एयर कार्यक्रम होना था। अब congress जो है असमंजस में है क्योंकि कुछ इंडोर लोकेशन ढूंढी जा रही है, पर मौसम से जो सड़क और हवाई यातायात है वो भी प्रभावित हो गया है। नेहा, यहाँ पे आप देखिए कि रोड में क्लियरिंग का काम चल रहा है बर्फ को, क्योंकि बर्फ में चलना बेहद मुश्किल हो जाता है। और यहाँ पे पीछे भी देखिए आपकी पूरी सड़क को क्लियर किया जा रहा है, पर फिर शेरे Kashmir स्टेडियम में कार्यक्रम कैसे होगा, ये बड़ा सवाल लगातार बना हुआ है। और अभी भी आप देखिए कि अभी भी धीरे हल्की हल्की बर्फ गिर रही है। आज पूरे दिन यही अनुमान लगाया जा रहा है। तो इतना हम जरूर कह सकते हैं नेहा कि कार्यक्रम थोड़ा देर से जरूर आज लगता है शुरू होगा।
देर से शुरू होगा कार्यक्रम, लेकिन कार्यक्रम का स्वरूप कैसा होने वाला है, क्या क्या तैयारियां की गई हैं, किसको वहां पर आमंत्रण दिया गया है और तमाम पार्टीज को लेकर भी संशय बना हुआ है। मौसमी, कौन आ रहा है, कौन नहीं आ रहा है?
देखिए नेहा, अभी आपने बताया दर्शकों को कि जो पार्टियां हैं जाहिर तौर पे इसमें कोई बड़े दल या बड़ा चेहरा आपको नजर नहीं आएगा। ना, नेशनल कॉन्फ्रेंस से उमर अब्दुल्ला कल भी मौजूद थे और आज मौजूद रहेंगे। पर अगर आप देखें कि विपक्ष की जो धुरी है उसमें जो बड़े चेहरे हैं कि ममता बनर्जी हो, शरद पवार हो या फिर आदित्य ठाकरे या उद्धव ठाकरे हो, बड़े बड़े जो चेहरे, नीतीश कुमार या फिर तेजस्वी यादव, ये चेहरे मौजूद नहीं रहेंगे। दरअसल congress में ये भी चर्चा हो रही है कि क्या विपक्षी दलों को निमंत्रण देना कितना सही था, क्योंकि जब आप बड़े नेताओं को बुलाते हैं और वो नहीं आते हैं तो फिर मामला थोड़ा फीका पड़ जाता है। पर सवाल यह है क्योंकि आज तो congress का फंक्शन है, congress भले ही कह ले कि ये सियासी फंक्शन नहीं है, पर राहुल के कटआउट्स हैं, congress के झंडे हैं, तो जाहिर तौर पे जो विपक्षी पार्टियां हैं वो चाहती हैं कि पहले आमने सामने अक्रॉस द टेबल 2024 की बात हो जाए, उसके बाद हम मंच साझा करते हुए नजर आए। यही वजह है कि आप देखिए जो छोटे दल है, जेएमएम क्योंकि अलायंस में है, छोटे दल है, वो नजर आ जाएंगे आपको नेशनल कॉन्फ्रेंस श्रीनगर से, पर बड़े दल और बड़े नेता जो दिग्गज नेता है वो कन्नी काटते हुए इस फंक्शन से नजर आ रहे हैं विपक्ष के।
ठीक है, बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया।